कि असलाम अलेकुम वेलकम टू पाकिस्तान स्टॉक नैटिक्स जैसा कि आप दोस्त जानते हैं कि कि यहां पर हम स्टॉक एक्सचेंज की बात करते हैं अभी सिर्फ शेर्स के बारे में बात हो रही है लेकिन इंशाला आने कि दिनों में दूसरे आवन्यूस हैं जो उस पर भी बात होगी और शेर्स के बारे में आप लोग अपनी एक राए दीजिएगा कि कि मैं कुछ सोच रहा था कि जो कैंडल स्टिक्स और टेक्निकल इनालेसीज के हवाले से जो वीडियोस हैं वो अपलोड की जाएं जिसमें टे दूसरे भी वीडियोस वगरा बना रहे हैं तो ज्यादा तर इसी हवाले से होती है कि जी शेर्स करीद लें यह वाला खरीद लें यह वाला भी एचते हैं लेकिन जो अंडरस्टेंडिंग है अनेलेसीज की कि अनेलेसीज करना कैसे है और उसको आपने अपना जो बड़ा कम है हमारे जो वियूर्स है जिन्दोस्तों ने सब्सक्राइब की हैं उनके बहुत बहुत शुक्रिया लेकिन सब्सक्राइबर भी आप देख लें कि खास नहीं है और व्यूस भी आप देख लें तो लेकिन वो लोग जो बता रहें गिजी यह शेर करीद रहं और यह बेचने उनके व्यूस बहुत ज्याता हैं तो देखिए अगर आप इसी सिल्सले पर चलते रहेंगे तो फिर जिसे वीडियो किसी की नहीं आएगी जिसको आप फालो कर रहे हैं तो क्या फिर आप बाइंग सेलिंग नहीं करेंगे तो इसका मतलब यह हुआ कि technical analysis को समझना भी ज़रूरी है तो बारहल यह मेरी राय है अगर आप लोग इस पर कुछ कमेंट्स वगरा देंगे तो फिर हम उसको courses वगरा started start करेंगे लेकिन वह paid नहीं होंगे कि मैं आप लोगों से कहूंगे तीन-तीन हजार उपे जमा करवाएं और मैं जी आपको course करवाता हूं नहीं वह वीडियो बनाके यहां पे upload करतेंगे आपको जब time लगे आप देख लीजिए तो चलें बातें बहुत हो गई अब चलते ह कि ठीक ही था कुछ खास वालियम जो है वो इंप्रेसिव नहीं है लेकिन ग्रीन है सबस चल रहा है तो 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 रोज की तरह सरक्ट ब्रेकर मैं लाज़मन देखता हूं और आपके साथ डिसकस करता हूं से थोड़ा साइडिया हो जाता है आज जो अपर लॉप पे companies हैं वह ज्यादा है और वो कितनी companies है इसमें हम देखें अगर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा 13 14 15 16 17 companies जो है यह अपर लॉक में हैं लेकिन एहम चीज़ इस company को डीम लाइल को और यह तो वैसे जिरो का है यह अठारा सो का है यह को पांच छे companies अगर आप इसमें से निकाल नहीं जिसमें को खास वालियूम नहीं है तो आज अपर लॉक पांच छे company पांच तीन को यह तीन कोई लगा है और लेकिन अगर हम लोर कैप की बात करें तो यह जितने भी companies को लोर लॉक लगा है मैं नहीं समझता कि यह किसी एक company को भी लोर ल लॉक होते हैं जो वालियूम के साथ और जो है वह अपर लॉक हो लोर लॉक हो वह एक movement होती है तो यह मुवमेंट नहीं होती कि 500 शेर किसी ने खरीदा फिर उसको लॉक लग गया जी और 16,000 शेर जो है उसके ओपर फिर लोर लॉक लग लग गया तो ना तो यह लोर लॉक है ना यह अपर लॉक है तो इनको मेरा नहीं ख्याल के consider किया जा सकता है मार्किट की मूव अच्छी थी लेकिन वॉलियूम जो है वो इतना अच्छा नहीं है वॉलियूम जो है यह बहुत एहमियत रखता है मार्किट के उपर जाने के हवाले से खास तोर पर यह देखिए ना सिर्फ तीन करोड का वॉलियूम है जो कि कोई खास वॉलियूम नहीं है पाकिसार रिफाइनरी में भी तकरीबन इतना ही है तो वॉलियूम जो है वो कुछ खास नहीं तो इस लेवल पर जाकर 40,000 प्लस पर मार्किट है तो मार्क वॉलियूम को चाहिए था कि कुछ लंबे- वह डंडे मनाते हिसके इस्टोग्राम के तो चलें टीकनिकल की तरफ चलते हैं कि आज की केंडल देखते हैं तो देखिए कि अंकल हमने बात की थी हमने एक टरैंड लगाई थी यहां से और उसके मताविग हमने यह देखा था जी मार्क यतरρχ अर उस路 है और उसी ट्रैंड क और हम यह कह सकते हैं कि मार्केट मजीद उपर जाने के मूड में लग रही है कल हमने कुछ रिजिस्टन्स लेवल जो थे वो डिसकस किये थे उसके बारे में देखते हैं कि क्या हुआ हमने एक रिजिस्टन्स लेवल यह वला बनाया था यह टेक्निकल अनलेसिस के बारे में जरूर बताईएगा ताके फिर उसके उपर वीडियो बनाई जाएं और आपको के साथ शेयर किया जाए कि कैंडल स्टिक जो है पैटरन उसको रीड कैसे करते हैं इंडिकेटर का इस्तमाल किस तरह से किया जाता है सपोर्ट रिजिस्टन्स जो है वो कैसे बनाया जाते हैं अच्छा जी और उसके बाद दूसरा जो था वो हमने लेवल यह वाला बनाया था और तीसरा जो हमने बनाया था रिजिस्टन्स वो यह वाला था तो मार्किट जो है वो उसने जब पहले लेवल को तोड़ा तो वो काफी बड़ी केंडल बनाई यह वाली उसके बाद आज भी वो दूसरे लेवल को भी तोड़ गए उसके ऊपर क्लोजिंग भी एक अच्छा साइन है जिसमें हम कह सकते हैं कि इन्शाला मार्किट जो है व अपने तूसरे रिजिस्टन्स को तोड़ने के लिए जा रही है लेकिन वॉलियम चुके इतना स्ट्रॉंग नहीं है तो अगर आपके पास शेर्ज होल्डिंग में हैं तो आज मैं यह जरूर कहूंगा कि कि 42,000 इस लेवल को तूटने से पहले पहले अगर आप प्रॉफिट में हैं तो आप निकल जाईएगा और अगर उसके बाद मार्किट इस लेवल को तोड़ती है और उपर जाती है तो फिर नहीं बाइंग होगी क्योंकि उसके बाद पर 50,000 की बाते होंगी उससे पहले नह हाइस बनेंगे लेकिन इस चीज़ को जहन में रखिएगा कि मार्किट जो है वो यहां से डिपल ले सकती है मुम्किना तोर पर चले अपना इंडिकेटर इस्तमाल करते हैं बॉलिंजर बैयान इस्तमाल करता हूं मैं ज्यादा तो यह देखिए यह ट्रेंड लाइन हमने लगाई और कबले हमने बात की थी कि बॉलिंजर बैंड जो है वो अपनी विट्थ जो है वो बड़ी करने जा रहा है तो यह एक पॉजिटिव साइन था कि मार्किट जिए वो उपर की तरफ ट्रेंड में है और आज भी जो है वो कैंडल टोड़ी किसी जहां बुरिंडर बैंड से बैंड के बाहिर बनी है तो इस रोके को इतनी बुरी नहीं है को तरी डेंजरूस भी नहीं है इसके साथ हम और रसाई को देख लेते हैं मैं इस्तुमाल करता हूं स्टोकहस्टिक आरा साई अब यह देखिए यह थोड़ा सा जो अभी मैंने आपसे बात की ना कि वालियम बड़ा कम है तो आप यह देखिए कि यह जो ब्लू लाइन है यह यहां से ऐसे सीधी जाने की बजाए इसने आपने आपको यहां से मूव किया और अब यह थोड़ा सा ओपर कर्व मिल जा रही है तो वालियम कम होने की वजया से तो यह चीज जो है थोड़ी सी मुझे डेंजरिस लग रही है लेकिन आप लोग इस चीज को मतने दर रखेगा कि यह लेवल तो तूट गया और अगले लेवल से पहले पहले इस लेवल से पहले यह जो हमारा तीसरा लेवल है वो मैं एक पर आपको फिर दिखा देता हूँ यह इस लेवल से पहले पहले आप प्रॉफिट बुक कर लेजिएगा ठीक है जी आखिर में मुझे जरूर बताईएगा कि टेकनिकल अनालेसिस के हवाले से वीडियो अपलोड की जाएं ताकि आप लोग खुद अनालेसिस कर स कें तो ठीक है जी आज के लिए सिर्फ इतना ही अलाहाफिज